बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको पुदीने की और हरे धनिए की चटनी बनाना सिखाऊंगी। ये मेरे पास पुदीना है, दो गट्ठी पुदीना और आधी गट्ठी हरा धनिया है, जिसको मैंने बारीक काट के अच्छी तरह धो के रख लिया हुआ है। आप लोग देख रहे हैं, ये मेरे पास हरी मिर्चें भी हैं। इस तरह की मेरे पास तकरीबन चार से पाँच हरी मिर्चें थी, जो कि मैंने इसमें ऐड की हैं। ये दो आपको इसलिए ऊपर दिखा रही हूँ ताकि आपको पता लग जाए कि इस तरह की लंबी थी, वो भी मैंने साथ में कटिंग कर ली हुई है। और इसमें जो मसाले जाएंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। पिसी हुई काली मिर्च, ज़ीरा, कुटी हुई लाल मिर्च और नमक, ये चारों मसाले एक एक चौथाई चाय का चम्मच इसमें ऐड होंगे। आप लोग देख सकते हैं, ये बिल्कुल थोड़े थोड़े मसाले इसमें जाएंगे। नमक, पिसी हुई काली मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च और ज़ीरा। और इसके साथ एक अदद लीमू है, आप लोगों ने देखा है, यही मसाले इसमें ऐड होंगे। इसके साथ ये है दही, दही जाएगी इसमें दो चम्मच। मैं आप लोगों को साथ साथ दिखाऊंगी। ये सारी चीज़ें मिक्स करके ग्राइंड करके दे आप लोग देख रहे हैं। अब ये सारे चीज़ें मैं आपको दिखा रही हूँ। हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, नमक, काली मिर्च, पीसी हुई ज़ीरा, कुटी हुई लाल मिर्च, लीमू और दही। अब ये मैं एक जग में इसको ग्राइंड करूँगी अच्छी तरह से। सबसे पहले मैं आप लोग देख रहे हैं, इसमें पुदीना और हरा धनिया डालूँगी। साथ ही इसमें मैं नमक, काली मिर्च, कुटी हुई लाल मिर्च और ज़ीरा इसमें ऐड कर रही हूँ। आप लोग देख सकते हैं। अब मैं इसमें दही ऐड करूँगी। दही मैंने आपको बता दिया हुआ है, दो चम्मच मैं इसमें दही के ऐड करूँगी। आप लोगों को मैं दिखा रही हूँ साथ साथ। इसको हमने इसमें पानी ऐड नहीं करना, इसी तरह हम ग्राइंड करेंगे। इसके अलावा मैं इसमें लीमू डालूँगी। लीमू डालने से चटनी का रंग हमेशा हरा ही रहता है, काला नहीं होता। आप लोग इसको भी, यानी ये एक टिप मैं आप लोगों को दे रही हूँ। ये देखिए, मैंने एक अदद लीमू का रस इसमें ऐड कर दिया। अब इसको अच्छी तरह से मैं ग्राइंड करूँगी, फिर मैं आप लोगों को इसकी फ़ाइनल लुक दिखाऊँगी। आज की ये मेरी मुख्तसरन सी रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। ये देखिए जी, ये बनकर रेडी हो चुकी है। आप लोगों को देख सकते हैं, मैंने इसमें पानी ऐड नहीं किया। हरा धनिया और पुदीना मैंने जो कि धोया था वो उसी के पानी में और साथ दही और लीमू के पानी में ही इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है हम लोगों ने। ये रमज़ान के लिए ख़ास तौर पे बना के रख ले, ये बहुत ही काम आएगी रमज़ान में इंशाअल्लाह। अब हम मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।